हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ aloo chips की recipe शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही क्रिस्पी आपके भी चिप्स बनकर तैयार हो सकते हैं सिर्फ पाँच मिनट में। ना हमें इसे धूप में सुखाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही उबालने की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए आज की रेसिपी को शुरू करते हैं। इसमें एक ऐसी खास चीज़ डालेंगे जिससे हमारे चिप्स इंस्टेंट बन जाएंगे और कुरकुरे भी बनेंगे, बिल्कुल मार्केट जैसे जो लेज़ आप लोग खाते हैं ना, वही इसमें स्वाद आएगा। तो चलिए आज की रेसिपी को शुरू करते हैं। आप लोगों को आज की रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मैं यहाँ पे बड़े साइज़ के आलू ले ली हूँ, तो कच्चे आलू का मैंने इस्तेमाल किया है। चिप्स बनाने के लिए हमें कच्चे आलू का ही इस्तेमाल करना है। तो बड़े या मीडियम साइज़ के जो भी आलू आपके पास अवेलेबल होगा वो ले लीजिएगा। और उसके बाद आलू को अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है पानी से वॉश करके, और फिर इसके छिलके को हमें रिमूव कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे एक आलू को छीलकर आप लोगों को दिखा दे रही हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे बड़े साइज़ के आलू का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह से आलू को हमें छील लेना है। दोस्तों मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि अगर आप लोगों को मेरी मेहनत और मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे तीनों आलू को अच्छी तरह से छील ली हूँ, पील कर लिया है मैंने। अब एक बाउल में हमें पानी ले लेना है, नॉर्मल वाटर का मैंने इस्तेमाल किया है। इसमें हमें आलूओं को डाल देना है। आलू को इसमें इसलिए डालना है कि आलू हमारे काले ना पड़े। उसके बाद पानी में ही हमें आलू को इसी तरह से छोड़ना है और इसी पानी में हमें आलू को भी कट कर लेना है। कोई ज़रूरी नहीं है कि इस दोस्तों के आप इसी पानी में कट करें, आप दूसरे बर्तन में भी पानी ले सकते हैं, पर कोशिश कीजिएगा कि आलू को जब आप कट करें ना तो पानी के अंदर ही कट करें, इससे आलू जो है हमारे काले नहीं पड़ेंगे। तो मैं यहाँ पे इस तरह का कटिंग करने के लिए ये स्लाइसर ले ली हूँ। तो उसके साथ मेरे मुझे ये आलू फंसाने वाला दे रखा था, इसमें मैंने आलू को प्रेस करके दबा दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे स्लाइसर ले ली हूँ। आप चाहें तो ग्रेटर ले सकते हैं, जो चिप्स वगैरह काटने वाले होते हैं ना, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी मेरे चिप्स ही काटने वाले हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे आलू को कट कर ले रही हूँ। इससे ईजिली आलू हमारे कट जाएंगे, हाथ भी कटने का डर नहीं होता है। तो सारे आलूओं को मैं यहाँ पे पानी में ही कट करके तैयार कर लूँगी। तो देखिए, और जो लास्ट में थोड़े से बचेंगे ना तो उसे हमें फेंकना नहीं है। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको दिखा देती हूँ। ये जो लास्ट में थोड़ा सा बच जाता है ना बैक का पोर्शन, जो कटने में बहुत ही प्रॉब्लम आती है, तो उसे आप साइड में रख दें, उसके उसे आप सब्जी वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारे आलूओं को मैं यहाँ पे इसी पानी में कट कर ली हूँ। अब आपको यहाँ पे देखने से लग रहा होगा ना ये पानी गंदा गंदा सा है, क्योंकि आलू में बहुत ही ज़्यादा स्टार्च निकलते हैं। तो हमें इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। आलू को जब तक वॉश करना है तब तक इसका पूरा पानी जो है ना बिल्कुल क्लीन ना हो जाए। तो चलिए मैं इसे नलके के नीचे डालकर अच्छी तरह से वॉश करके ले आती हूँ।
देखिए, देख रहे हैं पानी पानी जो है ना बिल्कुल ही क्लीन हो चुका है। आलू के सारे स्टार्च को मैंने निकाल लिए हैं। चिप्स बनाते समय इन छोटी छोटी बातों को ज़रूर ध्यान रखिएगा। आलू का पूरी तरह से स्टार्च जो है ना उसे निकाल देना है, अच्छे से पानी से वॉश कर दीजिएगा और पानी जब तक कि क्लीन ना हो तब तक आपको इसे वॉश करना है। उसके बाद इसे हमें एज it is पानी में ही रखना है। चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो मैं यहाँ पे कपड़ा ले ली हूँ, कोई भी कॉटन का क्लॉथ ले लीजिएगा और उस पर हमें एक एक आलू के जो चिप्स हमने कट करके रखे हैं ना उसे निकाल करके इस कपड़े पे फैला देना है। तो मैंने क्या बोला फ्रेंड्स कि हमें सुखाने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ फ्रेंड्स, मैंने सही ही बताया है आप लोगों को। हमें इसे सुखाने की, धूप लगाने की या उबालने की कोई आवश्यकता नहीं है। बस इसे इस कपड़े पे डालना है और दूसरे कपड़े से इसे इस तरह से कवर करके और टैप टैप कर देना है ताकि इसका पानी जो है ना वो सूख जाए। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे पंखे के नीचे दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दें, इससे भी पानी ये सूख जाते हैं। इसके पानी को हमें अच्छी तरह से सुखा करके लेना है। तो दूसरे कपड़े से आप ऊपर से डाल करके इसे अच्छी तरह से टैप टैप करके सुखा भी सकते हैं या फिर पंखे के नीचे भी रख सकते हैं। तो देखिए आलू जो है हमारे बिल्कुल अच्छी तरह से इसका पानी जो है ना सूख चुका है, इसके मॉइस्चर जो है ना ख़त्म हो चुके हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। इसे जब तक साइड में रख देते हैं। मैं यहाँ पे एक बाउल ले ली हूँ, छोटी सी कोई भी कटोरी ले लीजिएगा। उसमें हमें आधा कप पानी डाल लेना है। आधा कप पानी डालने के बाद हमें यहाँ पे नमक डाल लेना है। तो मैं यहाँ पे व्रत वाले नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ, सेंधा नमक का। तो इसमें एक चम्मच मैं नमक डालकर इसे अच्छी तरह से नमक को मिक्स कर दी हूँ इस पानी में डिज़ोल्व होने तक। ये टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। जब इंस्टेंट आप आलू के चिप्स बनाते होंगे तो इससे आलू के चिप्स जो है ना आपके कुरकुरे भी बनकर तैयार होंगे। चलिए अब हमें यहाँ पे एक पैन में तेल रख देना है गर्म होने के लिए। मैंने तेल को पहले ही रख दिया था गर्म होने के लिए। फ्लेम को हमें इस दौरान मीडियम रखना है और तेल का तापमान ज़्यादा गर्म भी नहीं रखना है। मीडियम गर्म जब जैसे ही तेल हो जाएगा ना तो फ्लेम को मीडियम रखते हुए ही हमें यहाँ पे जितने भी आपके पैन में चिप्स आ जाए ना, आलू जो हमने कट किए हैं उतने ही डालिएगा, ज़्यादा मात्रा में एक बैग नहीं डालिएगा। थोड़े थोड़े करके हमें इसके अंदर में, इस तेल के अंदर में चिप्स डालना है और इसे इस तरह से लेडल की मदद से थोड़ा थोड़ा सा रोटेट कर देना है। उसके बाद हमें यहाँ पे जो नमक का पानी का घोल बनाकर तैयार किया था ना, उसमें से एक से दो चम्मच इसमें डालना है। देखिए जैसे जैसे आप इसमें डालिएगा ना तो इसमें से गरगर की आवाज़ आएगी, कुछ इस तरह से सुनने में आपको आ रहा होगा फ्रेंड्स। तो ये तब तक गड़गड़ाहट सी आवाज़ आएगी तब तक हमें इसे आराम से एज it is ही पकने देना है। अब इसे हमें कुछ नहीं करना है। जैसे जैसे इसकी गड़गड़ाहट की आवाज़ थोड़ी कम होगी ना, उसके बाद हमें इसे उलटते पुलटते हुए दोनों साइड से इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है।
बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। अगर आप लोगों को मेरी ये टिप्स चिप्स बनाने की अच्छी लगी होगी तो कमेंट करके भी मुझे ज़रूर बताइएगा और मेरी रेसिपी को कहाँ-कहाँ से देख रहे हैं ये कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि मुझे पता चल सके कि मेरे फ्रेंड्स को मेरी रेसिपी अच्छी लगती है। चलिए मैं इसे उलट पुलट कर अच्छी तरह से सेक ली हूँ। ये फ्राई हो चुके हैं। अब इसे हमें एक कोई भी छन्नी पे या निकाल लेना है, ताकि छन्नी वगैरह पे निकालेंगे ना तो ये जल्दी से सॉफ्ट नहीं पड़ेंगे। तो मैं इसी तरह से सारे चिप्स को फ्राई करके निकाल लूँगी। अब इसी छन्नी पे मैं इसे दो से तीन मिनट के लिए तेल निकलने तक छोड़ दूँगी। चलिए जब तक इसे साइड में रखते हैं, इसी तरह से सेम प्रोसेस से हमें दूसरे बैच का भी डाल लेना है। तो इंस्टेंट आप ये चिप्स बनाकर रेडी कर सकते हैं। होली वगैरह पे भी अगर आपके पास टाइम नहीं है, धूप जिसके यहाँ नहीं आता होगा ना, वो भी इस तरह से इंस्टेंट इस आलू के चिप्स को बना करके तैयार कर सकते हैं। या फिर त्योहारों पे जब भी आप चिप्स वगैरह खाते होंगे तो इस तरह से आप ज़रूर बना करके इंजॉय कीजिएगा। तो चलिए अब मैं इसे भी निकाल ली हूँ। इसी तरह से सारे आलू के चिप्स को मैंने फ्राई कर लिए हैं, देखिए, और इसे मैंने टिश्यू पेपर पे रख लिया है। देख रहे हैं फ्रेंड्स कितना सुंदर लग रहा है ना, है ना। इंस्टेंट ये बनकर तैयार हो जाते हैं। मार्केट से जो पाँच रुपए की लेज लेते होंगे ना, उसमें कितना कम मात्रा में होता है। अब इसकी आवाज़ सुनिए, कितनी क्रिस्पी हमारी ये चिप्स बनकर तैयार हुई है। आप चाहें तो इसे प्लेन भी खा सकते हैं, पर मैं इसमें थोड़े से मसाले ऐड करने वाली हूँ। तो चलिए मैं इसमें थोड़े से मसाले ऐड कर दे रही हूँ। तो थोड़ा सा हमें यहाँ पे नमक डालना है, क्योंकि पानी वाला नमक वाला पानी जो हमने डाला था उसमें ऑलरेडी नमक थे ही। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़े से चाट मसाला पाउडर डाल दी हूँ। थोड़ी सी हमें यहाँ पे रेड चिली पाउडर डाल देनी है। बिना मसाले के भी आप इस चिप्स को बनाकर एंजॉय करें और बच्चों को भी दें। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में और सबसे खास बात है कि ये इंस्टेंट बनकर तैयार हो जाती है, बहुत ही कम मेहनत और कम सामान में। सुन रहे हैं फ्रेंड्स, इसकी आवाज़ कितनी क्रिस्प बनी है ना। थोड़ा सा अगर आप प्लेट में छोड़ दीजिएगा ना तो ये थोड़ा सा सॉफ्ट पड़ जाएगा, इसलिए छानिए और जैसे ही थोड़ा सा नॉर्मल हो जाएगा ना तो आप इसे फटाफट से किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर करके रख लीजिए और आप इसे एक सप्ताह तक एंजॉय कर सकते हैं, बना करके खा सकते हैं। आज की रेसिपी अगर आप लोगों को फ्रेंड्स मेरी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ इस रेसिपी को फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।